नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के चैनल टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। बातियों साथियों, बात करेंगे प्रत्येक शिक्षक बंधु के लिए, प्रत्येक भावी अध्यापक अध्यापिकाओं के लिए Mptet maths practice set number third की बात कर रहे हैं। प्रत्येक जो आपका प्रैक्टिस सेट है आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, प्रीवियस ईयर में पूछे गए प्रश्नों का कलेक्शन है और संभावित प्रश्न है और सिलेबस के अकॉर्डिंग प्रत्येक क्लास की बात कर रहे हैं। साथियों, इसके पहले हम दो प्रैक्टिस सेट अपलोड कर चुके हैं। प्रत्येक प्रैक्टिस सेट जो है आपके पंद्रह प्रश्नों का रहता है, पंद्रह क्वेश्चनों का रहता है। इसमें आपका एक मॉक क्वेश्चन भी शामिल कर दिया जाता है। आई होप आपने पिछले दो प्रैक्टिस सेट ज़रूर अटेंड किया हो। अगर आपने अटेंड नहीं कर पाया है तो आई बटन पर लिंक मिलेगी प्लेलिस्ट की, तो आप लोग ज़रूर अटेंड कीजिएगा। सभी क्लासेज फ्री ऑफ कॉस्ट है, क्योंकि ये राष्ट्र हित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है। बात करेंगे इस क्लास के प्रैक्टिस सेट नंबर थर्ड में भी हम पंद्रह बेहतरीन प्रश्न करेंगे। आप लोग भी रफ पेन कॉपी लेके ज़रूर बैठें, क्योंकि ये मैथ्स की और गणित जो होता है वह कहता है कि आप कुछ करें तो मैं कुछ करूं। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। संख्या पाँच छः चार तीन एक में छः के स्थानीय मान तथा चार के अंकित मान में अंतर क्या होगा। कल की क्लास में हमने दो तीन दो प्रश्न ऐसे किए थे, तो उसी से शुरुआत भी करते हैं। और इसी टाइप का कल की क्लास में हमने आपको मॉक क्वेश्चन भी दिया था। तो संख्या पाँच छः चार तीन एक में छः के स्थानीय मान तथा चार के अंकित मान में अंतर क्या होगा, सभी कमेंट कीजिएगा। साथियों, यहाँ पे संख्या दी क्या दी गई है, पाँच छः चार तीन एक दी गई। इसमें छः के स्थानीय मान पूछ रहा है, तो छः का स्थानीय मान क्या है, छः लिखेंगे। इसके बाद कितने संख्या है, तीन है, तो तीन शून्य कर दीजिए। और अंकित मान जाति मान जो होता है वह सेम होता है, चार का चार लिख देना है। तो यहाँ पे क्या है, अंतर पूछा जा रहा है, हम प्लस कर रहे हैं, प्लस नहीं करना है, यहाँ पे अंतर पूछा जा रहा है। तो छः हज़ार में से चार को जब हम माइनस करेंगे क्या आ जाएगा, पाँच हज़ार नौ सौ छियानवे। क्या हमारा सी ऑप्शन सही आ रहा है? आई होप आप लोग समझ गए होंगे। बहुत से बच्चे कहेंगे डायरेक्टली सर आप लोग माइनस कैसे कर देते हैं, हमें प्रॉब्लम आती है। बिल्कुल ऐसे करिए, दस में चार गएगा छः जाएगा, नौ नौ सिक्स, ठीक है, ए सॉरी फाइव यहाँ पे आएगा, तो पाँच हज़ार नौ सौ छियानवे आपका आ गया, उनसठ सौ छियानवे, सी ऑप्शन सही होगा। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, फीडबैक करें। और जिनको समझ नहीं आया है ये आपका लिखा हुआ है बॉक्स के अंदर, आप लोग देख सकते हैं, अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। बात करेंगे सेकंड प्रश्न की, दूसरे प्रश्न की बात कर लेते हैं। संख्याएं दी हुई हैं बासठ इक्यावन, पैंसठ इक्कीस और छप्पन इक्कीस में पाँच के स्थानीय मानों का योगफल निकालिए। बहुत ही आसान है, उसी टाइप से करना, लेकिन संख्याएं तीन दी गई हैं तो इनका योगफल करना पड़ेगा। देखिए सर्वप्रथम ध्यानपूर्वक समझिएगा, इस संख्या का पाँच का स्थानीय मान निकालिए, पाँच गुणे एक संख्या तो दस कर दीजिए, बराबर कितना आएगा, पचास आ गया।
दूसरी संख्या का देखिए, इसका पाँच का स्थानीय मान निकालना है तो पाँच लिखिए और गुणे कितनी है, दो संख्या हैं तो हंड्रेड कर दीजिए, बराबर कितना आएगा, फाइव हंड्रेड आ जाएगा। तीसरी संख्या में जो ये पाँच है तो यहाँ पे पाँच लिखिए और गुणा करिए, पाँच के बाद कितनी संख्या है देखेंगे, तीन संख्या हैं तो एक हज़ार का गुणा कर दीजिए आप, तो कितना जाएगा, पाँच हज़ार आ जाएगा। तो हमारा कितना आ गया, पाँच हज़ार पाँच सौ पचास। योग कर देना क्योंकि यहाँ पे योगफल पूछा जा रहा है, तो योगफल कितना आ जाएगा, तो पाँच हज़ार पाँच सौ पचास आ जाएगा कि नहीं आएगा, सी ऑप्शन सही होगा कि नहीं होगा। अब आप कुछ बोलेंगे सर कैसे हो जाएगा, तो बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। पाँच हज़ार ये हो गया, पाँच सौ ये हो गया और पचास ये हो गया। अब इनको क्या कर देना, प्लस कर दीजिए, ठीक है, जीरो पाँच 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 ट्रिपल फाइव जीरो। क्या आपका सी ऑप्शन सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है? आई होप सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। प्रत्येक भाई बहन शिक्षक बंधु, मेरे सभी प्यारे प्यारे मित्रों की प्यारी प्यारी बहनें, गृहिणी, सभी कमेंट करें जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, अध्यापक अध्यापिका बनना। jaiswal sir आप सभी का स्वागत अभिनंदन करते हैं। जिनको भी प्यारे मित्रों को समझ नहीं आया शिक्षक बंधुओं को, ये इनबॉक्स के अंदर देखिए पूरा लिखा हुआ है, समझाया हुआ है, आप लोग अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। चलिए हम बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की कड़ी पर बढ़ें, आप लोगों की अनुमति है। चलिए बात करेंगे तीसरे प्रश्न की। साथियों पैंतीस छत्तीस दो में पाँच के स्थानीय मान और इसके अंकित मान का अंतर क्या होगा, इस क्वेश्चन को आप लोगों को करना है। जी हाँ, ये हम आपके लिए दे रहे हैं, प्रैक्टिस के तौर पर कह सकते हैं, क्योंकि इस टाइप का प्रश्न हम कर चुके हैं। तो आपको क्या करना, पैंतीस छत्तीस रफ दो रफ में लिखिए, इनका पाँच का स्थानीय मान निकालिए और पाँच का ही अंकित मान निकालिए, इसके ही अंकित मान, तो पाँच का ही अंकित मान निकालना है और दोनों का अंतर करके हमें आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। हम करेंगे अगला प्रश्न। संख्या n को दोगुना करके उसमें y को जोड़ जोड़ा जाता है। इस परिणाम को दो से भाग करके फिर उसमें से वास्तविक संख्या n को घटाया जाता है। अंतिम परिणाम क्या आएगा, n plus y, n plus y upon two, y upon two y. अब आप कमेंट कर रहे होंगे कि सर कितना हार्ड क्वेश्चन है। कुछ हार्ड नहीं है, केवल दो लाइन का, दो कलम चलाना है और आपका आंसर आ जाएगा। अब आप हंस भी रहे होंगे सर कैसे मजाक कर रहे हैं। मजाक नहीं कर रहे हैं, रियलिटी की बात कर रहे हैं। प्रत्येक क्लास आप लोग ज्वाइन तो कीजिए, हमें एक मौका दीजिए आपको समझाने का, एक बताने का, शेयर करने का। साथियों संख्या n को दोगुना करके उसमें y जोड़ दिया गया। प्रश्न क्या कह रहा है, संख्या n को दोगुना मतलब टू एन प्लस वाई कर दीजिए। इसके बाद क्या कह रहा प्रश्न, इस परिणाम को दो से भाग करके, क्या कह रहा है, इस परिणाम को दो से भाग करके फिर उसमें वास्तविक संख्या एन को घटाया जाता है, तो माइनस एन कर लेंगे या एन बटे एक आप नॉर्मली लिख सकते हैं, ठीक है। इतना करने के बाद अंतिम परिणाम, तो बस आपको सिंप्लीफिकेशन बन गया कि नहीं बन गया, इसको आसान से सरल कर लेना है। एलसीएम ले लीजिएगा, दो एक कम दो ही एलसीएम आएगा, ठीक है। और सभी को पता होगा दो से दो के भाग जाएगा, कितना बचेगा, एक बचेगा। तो एक का गुणा जब ऊपर करेंगे तो टू एन प्लस वाई ही आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, टू एन प्लस वाई ही आ जाएगा यहाँ पे। चलिए हम क्या करते हैं, दो को थोड़ा छोटा कर देते हैं ताकि हम यहाँ पे हमें स्पेस थोड़ा सा मिल जाए बताने के लिए आप लोगों को, ठीक है। टू आ गया, दो का भाग करेंगे तो एक बार जाएगा और एक का गुणा इसमें कर देना है, तो कितना जाएगा, टू एन प्लस वाई ही हो जाएगा, माइनस एक का गुणा दो से करेंगे दो बार जाएगा और दो एक से भाग करेंगे दो में तो दो बार जाएगा, दो का गुणा एन से करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू एन हो जाएगा। तो हमारी संख्या क्या आ गई, two n plus y minus two n upon two. क्या सही है? अब आप बोलेंगे टू एन प्लस है, टू एन माइनस है, दोनों को कट कर दीजिए। हमारी संख्या क्या बची, वाई अपान टू बचा कि नहीं बचा? इनको जब सॉल्व करेंगे वाई अपान टू आ जाएगा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। नहीं समझ में आए एक बार और मैं ठीक है कर देते हैं। किसी संख्या को एन को दोगुना करके उसमें वाई जोड़ दिया गया तो टू एन प्लस वाई कर दिया गया। फिर इसमें कह रहा परिणाम दो से भाग कर दिया, दो से भाग कर दे, फिर कह रहा है एन को घटाया गया, एन को घटा दिया हमने। इतना कर लेना है। एन बटे कर लीजिए, दो का यहाँ पे एलसीएम कर लीजिए, दो का जब भाग देंगे एक बार जाएगा और एक का गुणा ऊपर किया जाएगा तो कितना आ जाएगा, टू एन प्लस वाई आ जाएगा। इसी प्रकार एक का भाग दो में दोगे दो बार जाएगा, दो को गुणा एन से होगा तो माइनस टू एन आ जाएगा और बटे में दो है ही, टू एन से टू एन कट जाएगा, वाई वाई टू आपका बचेगा। तो यहाँ पे आप लोगों को वाई वाई टू वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। जिनको नहीं समझ में आया ये आप लोग देख सकते हैं, केवल दो लाइन का है। जी हाँ, चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। यदि उन्नीस संतावन माइनस ए नाइन बराबर अठारह बी आठ तक अंकों ए व बी का योग क्या होगा? बहुत ही हार्ड क्वेश्चन है, लेकिन सिंपल सा क्वेश्चन है, आसान तरीके से सॉल्व करेंगे। इसकी एक ट्रिक होती है, समझिएगा इस ट्रिक को। एक तरीका तो हमारा ये होता है कि उन्नीस संतावन माइनस ए नाइन दिया गया है बराबर अठारह बी आठ दिया गया है, तो इसको हमें क्या करना पड़ेगा, नौ पाँच बराबर संतावन भी दिया गया है, नौ पाँच बराबर कितना आ गया, फोर्टीन आना चाहिए। अब आप बोलेंगे ये नौ पाँच कैसे कर रहे हैं, ठीक है, तो ये ट्रिक है, समझिएगा, ध्यानपूर्वक समझिएगा।
अब आपको करना क्या है, उन्नीस संतावन दिया हुआ है, माइनस ए नाइन कर लीजिए, बराबर अठारह बी आठ, ये आपका क्वेश्चन कह रहा। तो इसके जगह आपको करना क्या, उन्नीस सौ संतावन माइनस एक जगह आपको क्या करना है, ध्यान दीजिए फाइव कर देना, फाइव नाइन कर दीजिए। फिर आप देखिए आपकी वैल्यू क्या आ रही है, फाइव नाइन कर दीजिए। फिर इसके बाद आप वैल्यू देख लीजिए कितनी आ रही है। तो सात में नौ गया कितना गया, सत्रह में नौ गया कितना आएगा, आठ ही आएगा, आ, आएगा कि नहीं आएगा। और ये हमारा कितना बच गया, चार, चौदह में पाँच गया कितना आएगा, नौ आएगा। और ये आपका आठ ही है, एक है, तो अठारह अंठानवे आ रहा है कि नहीं आ रहा। तो हमारी जो ये बी की वैल्यू क्या आ गई, नौ आ गई यहाँ से। तो ए बराबर पाँच बी बराबर नौ, अर्थात ए बराबर पाँच रखने पर बी बराबर नौ रख के यहाँ पे देखिए हमारा क्या आ रहा है। तो ए बराबर पाँच अर्थात यहाँ पे उनसठ रखेंगे तो बी बराबर हमारा नौ आ जाएगा। बी बराबर नौ रखेंगे तो अठारह अंठानवे आ जाता कि नहीं आता है, तो नौ पाँच कितना होता है, तो ए बराबर पाँच और बी बराबर नौ रखने पर तो नौ धन पाँच कर लीजिए, नौ पाँच चौदह आ रहा कि नहीं आ रहा है। डी ऑप्शन सही होना कि नहीं चाहिए, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें होती है, हमें केवल समझना पड़ता है। और ये नौ पाँच आपके आप, आपके प्रश्न पर ही दिया गया है, ठीक है। तो आई होप आप लोग समझ गए होंगे। और ये लिखा हुआ है, बहुत ही आसान सा प्रश्न था। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न है चौबीस चौबीस में दो के स्थानीय मानों का योगफल बताइए। Two twenty, two zero zero two, two twenty या फोर हो जाएगा। चौबीस चौबीस में दो के स्थानीय मानों का योगफल निकालना है। देखिए हम लिख देखिए चौबीस चौबीस लिख लेते हैं, आप भी करते जाइए रप्पे में। पहले दो का मान निकाल लेते हैं, दो गुणे, इसके बाद तीन संख्याएं हैं, तीन जीरो कर लीजिए। फिर दूसरा हमारा क्या है, दो यहाँ पे कर लीजिए, इसके बाद एक संख्या तो गुणे क्या कर लीजिए यहाँ पे, गुणे दस ही करेंगे ना। तो इनका कितना आ जाएगा, इसका आ जाएगा दो हज़ार और इसका आ जाएगा बीस। तो सभी को पता है दो हज़ार बीस को जब हम प्लस करेंगे तो दो हज़ार बीस आ जाएगा, जो कि आपका ईयर निकल चुका है, लेकिन हमारा आंसर आ जाएगा, सी ऑप्शन होना चाहिए। जिनको समझ में नहीं आ रहा है तो ये आप ये बॉक्स के अंदर का पूरा फार्मूला सोल्यूशन देख सकते हैं और आसानी तरीके, आसान तरीके से समझ सकते हैं। बात करेंगे साथियों अगले प्रश्न की। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में किसी देश की जनसंख्या 30.3 मिलियन थी, कौन सी संख्या 30.3 मिलियन के समान है? देखिए ध्यानपूर्वक, बहुत ही आसान है, मतलब है मिलियन में और लाख का चीज़ें समझना चाहिए। आपके मिलियन की वैल्यू यहाँ पे पहुँच दिया गया है। अब हमें मालूम होना चाहिए कि मिलियन में कितने का होता है, दस लाख का एक मिलियन होता है, होता है कि नहीं होता है, सभी जानते हैं। यानी दस की घाते सिक्स बराबर वन मिलियन होता है।
तो इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कैसे करेंगे, ध्यानपूर्वक समझिएगा। दस की घाते six equal to one million जब होता है, इसलिए thirty point three million equal to दस की घाते छः गुणे थर्टी पॉइंट थ्री कर लीजिए। क्या करेंगे, दस की घाते छः गुणे थर्टी पॉइंट थ्री कर लीजिए। एक मिलियन का गुणा थर्टी पॉइंट थ्री में कर लीजिए, आपका आसान आ जाएगा। दशमलव के बाद एक अंक दिया कि नहीं दिया है, तो एक जीरो आपका ऑलरेडी, दशमलव हटाना तो बटे में दस करेंगे तो एक जीरो यहाँ पे माइनस हो जाएगा, दस की घाते पाँच ही बचेगा। ठीक है, तो तीन सौ तीन लिख दीजिए और दस की घाते पाँच है तो पाँच जीरो लिख दीजिए। तो थर्टी, थर्टी हमारा कौन सा ऑप्शन, देखिए डी ऑप्शन क्या सही दिया, थर्टी थर्टी ये पाँच जीरो, जी हाँ डी ऑप्शन हो जाएगा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे, एक बार और ट्राई करें। चलिए वन मिलियन इजकल टू दिया हुआ है, टेन की पावर सिक्स होता है, यानी दस लाख लिखा हुआ है, टेन की पावर सिक्स मतलब दस लाख लिखा हुआ है। अब इसमें हमें क्या करना है, वन मिलियन में यानी दस की घाते सिक्स में किसका गुणा कर देना, थर्टी पॉइंट थ्री का गुणा कर देना है। और ये पॉइंट थ्री है, पॉइंट को हटाने के लिए आपको पता है जब पाँच दशमलव छः होता है तो इसको दशमलव हटाने के लिए छप्पन बटे दस कर देते हैं, कर देते हैं ना। उसी प्रकार यहाँ पे भी हमें भी करना है, थर्टी पॉइंट थ्री करना है, इसको दशमलव हटा देना है तो बटे में दस कर देंगे तो ये दस और ये माइनस हो जाएगा, दस घाते माइनस पाँच हो जाएगा, तो दस घाते पाँच तो हमारा थ्री हंड्रेड ये माइनस आपका दशमलव हट गया, इंटू दस के घाते पाँच हो गया, तो थ्री इंटू थ्री और यहाँ पे के एक दो तीन चार पाँच जीरो लगा दीजिए, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आई होप आप लोग समझ गए होंगे। नहीं समझ में आया तो ये आपके बॉक्स में लिखा हुआ है सोल्यूशन। आइए बात करते हैं अगले प्रश्न की। तिरसठ छः सौ छः में छः के स्थानीय मानों का योगफल बहुत ही आसान है कि आप लोग करेंगे। चलिए इसको भी कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। पहले छः के स्थानीय मान छः लिखिए, इसके बाद कितनी संख्याएँ, चार संख्याएं हैं, तो एक दो तीन चार जीरो कर दीजिए। दूसरे में देखिए ट्राई कीजिए क्या लिखा हुआ है, छः लिखिए, इसके बाद कितनी संख्याएं हैं, दो संख्याएं हैं, तो हंड्रेड कर लीजिए। तीसरे में देखिए केवल छः ही है। अब इसका कह रहा है योगफल कह रहा है, इसका योग करेंगे कितना आ जाएगा, साठ हज़ार आएगा, इसका छः सौ आ जाएगा, इसका छः आएगा। ठीक है, तो साठ हज़ार छः सौ छः आना चाहिए। क्या हमारा डी ऑप्शन यहाँ पे सही दिया गया है? आई होप आप लोगों का सही हो जाएगा। नहीं समझ में आ रहा तो ये बॉक्स के अंदर आपका सोल्यूशन लिखा हुआ है। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। संख्या उनचास उनचास पाँच सौ बत्तीस का सन्निकट हजारवा मान होगा। क्या लिखा हुआ, उनचास पाँच सौ बत्तीस।
अगर यहाँ पे उनचास चार सौ कुछ लिखा होता या चार सौ निन्यानवे भी लिखा होता तो यह क्या आता, उनचास हज़ार के सन्निकट मान कहलाता। लेकिन पाँच सौ लिखा जाए, पाँच सौ के ऊपर लिखा जाए तो वह कहला जाता है पचास हज़ार का, हज़ारवें में, ठीक है। तो आपका ये उनचास पाँच सौ बत्तीस पचास हज़ार का। जैसे फॉर एग्जांपल बता देता हूँ, मान लीजिए सैकड़ा में मान पूछ रहा है, ठीक है, सन्निकट मान है, तो अगर आपका एक सौ उनचास दिया हुआ है तो यह सौ के में आएगा। अगर आपका एक सौ इक्यावन दे दिया गया तो यह दो सौ में आ जाएगा। सन्निकट सै ठीक है, सौवां मान जो है। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि ये उनचास पाँच सौ बत्तीस में पचास हज़ार का सन्निकट हज़ारवां मान क्यों हुआ। नहीं समझ में आ रहा तो फिर भी आपके ये सोल्यूशन लिखा हुआ है हिंदी में, अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। बात कर लेंगे अगले प्रश्न की। Zero point zero one five nine में एक के स्थानीय मान क्या होगा। स्थानीय मान अच्छे तरीके से आज आप बिल्कुल समझ लेंगे, अच्छे तरीके, रटना नहीं है, समझना है, क्योंकि रटेंगे तो संख्याएं चेंज होकर आएंगी, कोई ज़रूरी नहीं कि यही संख्या आएंगी, फार्मूला यही लगेगा, क्वेश्चन इसी टाइप से आएंगे, केवल संख्याएं चेंज होंगी। तो इसमें एक का स्थानीय पूछा जा रहा है, तो हमें क्या करना है, इतना ले लेना है, जीरो पॉइंट जीरो वन ले लीजिए, और इसको हम क्या लिख सकते हैं हटाने के लिए, दशमलव के बाद दो अंक है, दो जीरो नीचे कर नीचे कर दीजिए, एक बटे हंड्रेड आना चाहिए, तो हमारा सी ऑप्शन सही होना चाहिए। क्यों, सही बोल रहे हैं कि नहीं बोल रहे हैं, लिखा हुआ है, समझ सकते हैं। अगला प्रश्न है, संख्याएं तेरह बासठ दशमलव जीरो पाँच में पाँच का स्थानीय मान होगा। यह अब आप लोगों को सॉल्व करना है। एक दशमलव हमने सॉल्व कर दिया, अब आप बोलेंगे सर ये फ्रंट में पहले दशमलव था, ये तो बाद में दिया गया, कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए ध्यानपूर्वक इसको भी कर देते हैं, घबराने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। चलिए, हमें पाँच का स्थानीय मान निकालना है, तो दशमलव क्या आ जाएगा, जीरो पॉइंट जीरो फाइव कर सकते हैं हम, ठीक है। तो दशमलव जीरो पॉइंट फाइव करेंगे, क्योंकि स्थानीय मान क्या होता है, उसके अंक के बाद का होता है, इसलिए दशमलव तो दशमलव में लिखा जाएगा। तो जीरो पॉइंट फाइव को हम क्या लिख सकते हैं, पाँच बटे सौ लिख सकते हैं। तो इकाई दहाई सैकड़ा सौवा, तो पाँच बटे में क्या है, सौवां भाग कहला जाएगा, तो सौवां हमारा वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। संख्या तीन दशमलव चार छः दो पाँच में दो का स्थानीय मान बताइए। ये बहुत ही आसान प्रश्न है, ये अब आप लोगों को करना है, क्योंकि दो प्रश्न हम ऑलरेडी जो है इसी टाइप से कर चुके हैं। ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सही होगा आप लोगों को कमेंट करना है, अपने रफ पेन में सॉल्व कीजिए।
आइए देखते हैं अगला प्रश्न। यदि सात के तीन लगातार गुणजों का योग ट्रिपल सेवन है तो सबसे छोटा गुणज होगा। देखिए ध्यानपूर्वक समझिएगा, प्रश्न क्या कह रहा है, सबसे छोटा गुणज पूछा जा रहा है, ठीक है। तो क्या कह, सात के तीन लगातार गुणज ट्रिपल सेवन दिया गया है, सबसे छोटा तो माइनस सेवन पॉइंट थ्री कर लीजिए और बटे में थ्री कर लीजिए। सात के तीन लगातार गुणजों का योग ट्रिपल सेवन है तो सबसे छोटा गुणज, तो सात के तीन लगातार पूछ रहा है ना, तो सात का ये गुणज है और गुणे तीन कर लेंगे तो ट्रिपल सेवन में इतना माइनस कर लेना है और भागे तीन कर लेना है, बस आसान सा प्रश्न है। और ये बोर्ड माउस का रूल हमें पता होना चाहिए कि माइनस के पहले हम गुणा किया जाता है, तो सात थ्री इक्कीस कर लीजिए, तो ट्रिपल सेवन माइनस इक्कीस बटे तीन कर लीजिए। ट्रिपल सेवन में माइनस इक्कीस करेंगे सात सौ छप्पन आएगा, सात सौ छप्पन में तीन से भाग कर दीजिए, क्या जाएगा, क्या आपका टू फिफ्टी टू आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चेक कीजिए रपेन में क्या सही है, हम गलत तो नहीं पढ़ा रहे हैं। ये आपका दायित्व है, आपको फीडबैक करना है। अगर गुणा भाग में हमसे भी गलती हो जाती है तो आपको कमेंट करके बताना है, सर आपने यहाँ पे गलती की है, और हमें वहाँ पे स्वीकार करेंगे, कमेंट में बताएंगे कि बिल्कुल ये होता है आपका दायित्व। जब हम पढ़ा रहे हैं तो हमारा भी आप लोगों का सहयोग करने का दायित्व होता है, आप लोग भी सहयोग करें, फीडबैक करें साथियों, तभी सिलेक्शन यहाँ पे सर्वोपरि होगा, तभी एग्जाम फतेह की ओर हमारी क्लास हो पाएगी। अगला प्रश्न है, तीन के तीन क्रमागत गुणज संख्याओं का योग नाइन्टी नाइन निन्यानवे है तो ये गुणज होगा। थोड़ा संख्या बड़ा है, बहुत ही आसान सा है, समझ लेना है। माना तीन के क्रमागत जो गुणज है three x three x plus three into into नहीं करेंगे, ए, आपका थ्री एक्स प्लस सिक्स कर लेंगे, ये हमारे गुणज कहला जाएंगे, थ्री एक्स प्लस सिक्स। तो एक थ्री एक्स हो गया, थ्री एक्स प्लस थ्री और थ्री एक्स प्लस सिक्स, ये क्रमागत हो गए। अब इनको क्या करना है, आपस में जोड़ लेना है। तो तीन एक्स तीन एक्स छः एक्स और नौ एक्स हो गया, और छः तीन नौ हो गया, नौ हो गया, नौ एक्स धन नौ हो गया, नौ एक्स धन नौ हो गया। और आपका प्रश्न कह रहा है ये इसका योग नाइन्टी नाइन है, नाइन्टी नाइन कर लीजिए, ठीक है। तो नौ एक्स बराबर नब्बे माइनस नौ करेंगे, कितना आ जाएगा, सॉरी नाइन्टी नाइन था, नाइन्टी नाइन माइनस नौ होगा, तो नाइन्टी नाइन माइनस नौ करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो नाइन एक्स इजकल टू नब्बे आ जाएगा। तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा, नब्बे बट्टे नौ कितना आ जाएगा, एक्स की वैल्यू दस आ जाएगी। तो हमने क्या माना था, थ्री एक्स माना था, थ्री एक्स प्लस थ्री माना था और three three x plus six माना था। इसकी वैल्यू रख दीजिए, तो दस गुणे दस माना है ना एक्स का, तो दस गुणे तीन करेंगे तीस आ जाएगा। फिर यहाँ पे दस गुणे तीस करेंगे और तीन जोड़ना पड़ेगा तैंतीस हो जाएगा। दस गुणे तीन करेंगे और छः जोड़ना पड़ेगा छत्तीस हो जाएगा। तो तीस तैंतीस छत्तीस, सी ऑप्शन सही होना चाहिए, ठीक है।
आई होप आप लोग समझ गए होंगे। अभी भी नहीं समझ में आया तो ये लिखा हुआ है, आसानी से समझ सकते हैं। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, फीडबैक करें, क्योंकि यहाँ पर सिलेक्शन सर्वोपरि है। अगला प्रश्न है, बहुत ही आसान सा प्रश्न है, समझिएगा। 200-400 के बीच 30, 45 तथा 60 का सबसे छोटा सार गुणज, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सार गुणज, और 15, 24, 45 का सबसे बड़ा सार गुणनखंड बराबर होगा। तो एक चीज़ मैं बता देता हूँ, सबसे छोटा सार गुणज मतलब क्या है, एलसीएम निकालना है, और सबसे बड़ा सार गुणनखंड मतलब एचसीएफ निकालता है, महत्तम समापवर्तक निकालना है। चलिए निकालिए, 30, 45, 60 का एलसीएम निकालिए फटाफट, मैं डायरेक्टली लिखूंगा, ठीक है। एलसीएम आपको निकालना है। आप 30, 45, 60 का एलसीएम निकालिए, कितना आ रहा है, 2 की घाते 2, 3 की घाते 2 और 5, इतना आएगा। आपको करके देखना है, हमारा सॉल्व मत कीजिए, वीडियो पॉज कीजिए और एलसीएम निकालिए, क्योंकि गणित कहता आप कुछ करें तो फिर मैं आंसर उत्तर को लाऊं, पकड़ के लाऊं, खींच के लाऊं, आप कुछ करें तो, आप कुछ लिखें तो, ठीक है। जब आप इतना करेंगे 180 आएगा, लेकिन 180 200 400 के बीच नहीं आ रहा है, तब आप क्या करेंगे, बस कुछ नहीं करना है, इसमें 2 का गुणा कर लीजिए, आ जाएगा 360, आ गया ना। अब अगली हमारा संख्या क्या है, 15 24 45 का सार गुणन मतलब एस, तो 15 तीन गुणे पाँच, चौबीस, दो तीन छः, दो दूनी चार तीन बारह, तीन आएगा। और 45 का भी निकालेंगे तो नौ पै, तीन त्रिकाई नौ पना पैंतालीस, तो तीन तीन सभी में आ रहा है, तो तीन एच सी एफ आ जाएगा। तो हमें क्या करना है, इसका एच सी एफ कितना आ गया, मासा 3 आ गया, तो सबसे बड़ा सार गुणन खंड कितना आ गया, 3 आ गया। तो अभीष्ट मान क्या आ जाएगा, जो हमारा 180 आया था, 180 में जो हमने गुणा किया था 2 का 360 आया था, उसमें सबसे बड़ा सार गुणन जो एच सी एफ आया उसको भाग कर दीजिए, 120 आना चाहिए, पहला ऑप्शन सही होना चाहिए। कोई भी डाउट हो कमेंट करें, फीडबैक करें। नहीं समझ में आया हुआ है तो ये आपका लिखा हुआ है, समझ लीजिएगा। चलिए समझ लिए होंगे आई होप आप लोग अच्छे तरीके से। चलिए आज का मॉक क्वेश्चन देख लेते हैं, आप लोगों के लिए मॉक क्वेश्चन दिया जा रहा है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। च-, दिया गया है 84 के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योग जो 7 के गुणज हैं निम्न होगा। सेम उसी टाइप का प्रश्न है, आपको सॉल्व करना, ये मॉक क्वेश्चन है। 84 के सभी धनात्मक गुणनखंडों का योग जो 7 के गुणज हैं कौन सा होगा, तो आप लोगों को बताना है 15 में से आप लोगों का स्कोर क्या हुआ, और साथ ही साथ इस मॉक क्वेश्चन को सॉल्व करना है और कमेंट बॉक्स में आंसर बताना। मैं आपके साथ jaiswal sir जल्दी मिलता हूँ नेक्स्ट क्लास पर, next practice set, next model paper पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।